हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. आज संडे है, थोड़ा सा मैं फ्री हूँ तो सोच रही हूँ कि ज़रा आज back to back video share करूँ आपके साथ। थोड़ी देर पहले मैंने योर कार्मिक एंड you को लेके जो है एक वीडियो शेयर किया है और अब मैं जो है वीडियो आपके साथ जो <laughs> शेयर कर रही हूँ उसमें यह है कि क्यों मैस्कुलिन जो है रिलेशनशिप से भाग रहा होता है या भाग रही होती है, क्यों वो रन कर रहा होता है, कारण है और क्यों आप उसको इतना चेस कर रहे होते हो, ठीक है ना। आफ्टर अवेकनिंग ज़्यादातर लोग जो मेरे पास आए वो यही चीज़ को लेके परेशान है कि मैडम पहले वो मेरे साथ था या थी, फिर अब वो मेरे साथ भाग, मेरे से भाग रही है या मुझे अवॉइड कर रही है या इस रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहती है या नहीं रहना चाहता है। क्या कारण है कि वो रिलेशनशिप से भाग रहा है, आप चेस कर रहे हो, ये सब क्या चल रहा है? आई I mean mean, ये सब क्या चल रहा है रिलेशनशिप में? कोई भाग रहा है, कोई उसके पीछे भाग रहा है, क्या कारण है? क्या ऐसे होते हैं रिलेशनशिप कि आप ज़बरदस्ती किसी को पकड़ो या फिर कोई आपके साथ थोड़े से मज़े ले, बातें करे और फिर वो अपना भागे? क्या ऐसे ऐसे होते हैं? आई I mean mean, ऐसे निभाए जाते हैं रिश्ते? तो मेरे को जो समझ आया ना वो मैं आपके साथ साफ साफ शेयर कर रही हूँ कि कोई व्यक्ति रिलेशनशिप में ऐसी हरकतें करता है, कोई लड़की या लड़का क्यों पागलों के जैसे किसी को देखता है, या कोई लड़का या लड़की क्यों किसी के साथ होने के बाद, इंजॉय करने के बाद, हील होने के बाद, रिलेशनशिप में अच्छा फील करने के बाद फिर ऐसे बेवकूफ़ों की तरह भागना शुरू कर रहा है या कर रही है। ऐसा कौन करते हैं? इसका कारण बचपन है, इसका भी कारण बचपन है। बचपन जो है ना वो हमारी नींव है। हम आज जो बिहेव कर रहे हैं ना उसकी नींव है, उसकी जो जड़ है, जो हमने जो भी बचपन में देखा सीखा है वही आज हम हैं। तो जितने भी लोगों ने बचपन में ना अपने माँ बाप में या अपने घर में ऐसे ही रिश्ते देखे हैं ना जहाँ इम्बैलेंस फादर हैं या माँ बाप की नहीं बन रही है आप में, या वो लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, उन्होंने कभी देखा ही नहीं पेरेंट्स के बीच में सामंजस्य, बैलेंस। जिन भी बच्चों ने अपने घर में बचपन में इस तरीके का माहौल देखा होता है कि फादर डोमिनेटिंग है या मदर डोमिनेटिंग है, या आपस में लड़ रहे हैं, कलेश कर रहे हैं, एक दूसरे को समझ नहीं रहे हैं, एक दूसरे को नीचा दिखा रहे हैं, आए दिन के कलेश, आए दिन के झगड़े, आए दिन का रूठना मनाना, ये सब जिन्होंने अपने बचपन में बहुत ज़्यादा देखा होता है वो लोग आगे चल के ऐसा करते हैं। वही लोग आगे चल के अपने संबंधों में, अपने रिलेशनशिप में, अपनी पार्टनरशिप में एग्जैक्टली ऐसा ही करते हैं। उनको पता ही नहीं है कि रिश्ता निभाना कैसे है, क्योंकि उन्होंने देखा ही नहीं, उन्होंने सीखा ही नहीं बचपन में। जितने भी लोग अवेकनिंग के प्रोसेस में हैं उनका बचपन खराब रहा है, ज़्यादातर लोगों का, सेवेंटी एटी परसेंट लोगों का, सबका नहीं बट सेवेंटी परसेंट लोगों का बचपन खराब रहा है। ज़्यादातर चीज़ें उनकी बचपन से कनेक्टेड है।
फादर को देखा उन्होंने ऐसे ही इम्बैलेंस, कई लोगों ने फादर को देखा उन्होंने वीक, तो कहीं ना कहीं वो दूसरे पुरुष की तरफ से एक कंफर्ट, एक मतलब एक हैप्पीनेस फील करना चाह रहे हैं और इसीलिए अगर कोई उनको थोड़ा सा भी साथ दे दे, प्यार दे दे, तो वो एकदम से पागल होने लगते हैं उसकी तरफ। और जो लोग रिलेशनशिप से भाग रहे होते हैं उन्होंने बचपन में यही देखा है, उन्होंने अपने घर में यही देखा है और वही चीज़ उनके अंदर से रिफ्लेक्ट हो रही है। जैसे मैं बता रही हूँ ना कि जो हमने देखा है, सीखा है अपने बचपन में, उसी के हिसाब से हम बिहेव कर रहे हैं। तो जितने भी लोगों ने अपने बचपन में अपने माँ बाप के बीच में गलत संबंध देखे हैं, गलत तरीका देखा है, गलत बिहेवियर देखा है, वही लोग आगे चल के या तो किसी के पीछे भाग रहे हैं या तो किसी से भाग रहे हैं, उसको उसके साथ चार दिन बिताने के बाद उससे भाग रहे हैं। यही संस्कार इकट्ठे हुए हैं, यही चीज़ें इकट्ठी हुई हैं और यही चीज़ें वो आगे कर रहे हैं। जो भाग रहा है वो भी गलत कर रहा है, उसको भी सीखने की और समझने की ज़रूरत है। आई मीन जो चेस कर रहा है ना, उस क्या उसको समझ नहीं आ रहा है कि मैं ऐसे क्यों कर रही हूँ या क्यों कर रहा हूँ? और क्या वो अपने बचपन में नहीं देख पा रहा है कि जो मैंने देखा ना, कहीं ना कहीं यही कारण है, मेरा बचपन एक बहुत बड़ा कारण है जो मैं इस तरीके से बिहेव कर रही हूँ या कर रहा हूँ। और जो ये लड़के या लड़कियाँ रहते हैं, जो ये रिलेशनशिप में गए, चार दिन एंजॉय किया, बातें करी, मस्ती करी और फिर भाग गए, ये कभी भी नहीं निभा पाते, क्योंकि इन्होंने वही देखा है अपने घर में, माँ बाप के बीच में वही डोमिनेटिंग, मैनिपुलेशन, गलत चीज़ें देखी हैं इन्होंने बचपन में, और वही चीज़ ये आगे जो है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो शेयर किया था कि अगर आप अपने कार्मिक से कुछ नहीं सीखते हो तो आप अपने कार्मिक जैसे ही बन जाते हो। तो जितने भी लोगों ने अपने कार्मिक पेरेंट्स से कुछ नहीं सीखा, उनके अंदर वही गुण संस्कार आ रखे होते हैं और उसी की वजह से वो और ज़्यादा आगे चल के लोगों को दुख पहुंचाते हैं और अपना कर्मा बढ़ाते हैं। तो इस चीज़ को आप समझना, वो क्यों भागता है रिलेशनशिप से, क्योंकि वही संस्कार उसके अंदर इकट्ठे हो रखे हैं, या वो इसीलिए भाग रही है रिलेशनशिप से क्योंकि उसने कभी देखा ही नहीं कि अच्छा संबंध होता क्या है, एक बैलेंस रिलेशनशिप होता क्या है। अगर उसने देखा होता तो वो आपके साथ वो चीज़ को बनाता या बनाती, मेंटेन करती या करता। और आप भी इसलिए चेस कर रहे हो क्योंकि आपके अंदर भी कहीं है वो जितना प्यार आपको चाहिए था वो रिसीव नहीं हुआ, थोड़ा सा किसी ने प्यार कर दिया तो बिल्कुल ही दीवाने हो गए, पागल हो गए, जो उसको फोकस कर रहे हैं, उसकी तरफ भाग रहे हैं। और ये सारे सप्रेस इमोशंस हैं, <laughs> है ना। तो बिल्कुल साफ साफ सच्ची बात मैं कर रही हूँ। और अगर किसी को चाहिए कि भाई आ, आ, सही चीज़ होनी चाहिए लाइफ में, सही रिश्ता होना चाहिए, खुद पे आप काम करते रहो।
अपने सारे जो जिन चीज़ों को हील करना उनको हील करते रहो, अपने अंदर काम करते रहो, सही लोग सही पर्सन अट्रैक्ट ज़रूर होगा। ओके, बस यही था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो। साफ साफ बातें कर रही हूँ मैं, ऐसे नहीं कि कोई <laughs> वैसी बातें जिनमें कि आपको मज़ा आए, वैसी नहीं, जो सच है वो मैं बता रही हूँ। और ये सचमुच में मैंने देखा है कि जिन्होंने भी बचपन में ज़्यादातर गलत तरीका देखा है पेरेंट्स के बीच में, वही आगे चल के जो है वैसे ही गलत है, वही आगे अपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से लड़ रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, बीवी को परेशान कर रहे हैं, पति को परेशान कर रही है, यही चलता रहता है। क्योंकि नींव ही गलत पड़ी हुई है, जड़ ही बचपन में फाउंडेशन ही गलत पड़ी हुई है, सीखा ही नहीं ना। अब जो चीज़ सीखी ही नहीं फिर उसको करेंगे, बट सीखना है, सीखना है, ठीक है। अवेकनिंग जर्नी में हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं ना, लेसन लर्न करते हैं ना, तो ये भी सीखना है। और सबसे पहले हमें खुद से ही शुरुआत करनी होगी, खुद पे काम करते रहना होगा, खुद को हील करना होगा, नेगेटिविटीज़ को रिलीज़ करना होगा, ऑब्जर्व करना होगा कहाँ पे हम, कहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। So that's it, bye bye, God bless you all.